नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टडी फॉर civil services में और मैं हूं आपका अपना शुभम पांचाल और स्वागत करता हूं उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के लेक्चर सीरीज में, जिसका आज हम देखने वाले हैं पार्ट नंबर 23, जिसमें हम देखेंगे आज उत्तराखंड के पर्यटन एवं धाम। जी हाँ, इसके पूर्व के वीडियो में हमने देख लिया था उत्तराखंड के कुछ पर्यटक स्थल, उसी का पार्ट नंबर टू है या पार्ट नेक्स्ट पार्ट है उसका। आइए शुरू करेंगे उत्तराखंड का पर्यटन एवं उसके धाम। वीडियो शुरू करने के पूर्व मैं आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूं। हमारे द्वारा कुछ पेड कोर्सेज चलाए जा रहे हैं जो all civil service examinations for UPSC and other state PCS, UPPCS, MPPCS एवं बीपीएससी के आप प्री एवं मुख्य परीक्षा की तैयारी हमसे जुड़कर कर सकते हैं। यदि आप हमारे पेड कोर्सेज को लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए number eight five six four double eight zero five three zero या nine six nine six zero double six zero eight nine पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। साथ ही आप हमारे फ्री टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, सर्च कीजिए at the rate study for civil services Telegram पर जाकर, और फ्री है टेलीग्राम ग्रुप, ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा, अधिक से अधिक इसको ज्वाइन कीजिएगा। साथ ही में आप हमें इंस्टाग्राम या ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अधिक से अधिक कमेंट कीजिए। और ध्यान रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, नो कॉस्ट है, बिल्कुल फ्री रहता है। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपको समय पर नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हम पार्ट देख रहे थे, उस वीडियो में हमने देखा था कि किस किस ज़िले में कौन कौन से पर्यटक स्थल हैं। हम उसी पार्ट के नेक्स्ट पार्ट को हम यहाँ पर देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं हम चमोली ज़िले से। चमोली ज़िले के हम देखने वाले हैं पर्यटक स्थल की चमोली ज़िले में कौन कौन से पर्यटन स्थल हैं। तो आइए शुरू करते हैं चमोली ज़िले के बारे में। तो चमोली ज़िले में सबसे पहले है आपका जोशी मठ। यदि मैं जोशी मठ की बात करूं तो आदि गुरु की तपस्थली, नरसिंह मंदिर, वासुदेव मंदिर जोशी मठ पर स्थित है। ध्यान रखिएगा, आदि गुरु की तपस्थली, नरसिंह मंदिर, वासुदेव मंदिर जोशी मठ पर स्थित है। और आदि गुरु शंकराचार्य ने पूर्ण त्रि की स्थापना जोशी मठ में की थी। क्वेश्चन अगर आ गया कि आदि गुरु शंकराचार्य ने, माफ कीजिएगा, क्वेश्चन आ गया कि पूर्ण त्रि की स्थापना किसने की थी, तो गुरु शंकराचार्य ने कहाँ पर की थी? जोशी मठ पर की थी। अगला है आपका हेमकुंड। यदि हेमकुंड की चर्चा की जाए तो हेमकुंड जोशी मठ से 20 किलोमीटर की दूरी पर ऋषिकेश बद्रीनाथ राष्ट्रीय राजमार्ग, ऋषिकेश बद्रीनाथ नेशनल हाईवे पर स्थित है। और यह वह स्थान है जहां पर दसवें सिख के जो गुरु थे, दसवें गुरु गोविंद सिंह जी, उन्होंने तपस्या की थी। तो आप कह सकते हैं हेमकुंड के बारे में जोशी मठ से 20 किलोमीटर दूरी पर है, ऋषिकेश बद्रीनाथ नेशनल राष्ट्रीय राष्ट्रीय मार्ग पर स्थित है। और यहाँ पर जो सिखों के दसवें गुरु थे श्री गुरु गोविंद सिंह जी, उन्होंने यहाँ पर तपस्या की थी। इसी के साथ साथ अगला है हमारा चमोली जिले का वसुधारा।
जलप्रपात या वसुधारा प्रपात। वसुधारा प्रपात की यदि बात की जाए तो चमोली के अंतिम गांव माणा, मतलब चम-, जो चमोली है उसका अंतिम गांव, आखिरी गांव जो माणा है उससे पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। और इस प्रपात की जो ऊंचाई है वह है आपकी 145 मीटर। कितनी है इसकी ऊंचाई? 145 मीटर। इसी के साथ साथ अगला है आपका पर्यटक स्थल गैरसैंण। यदि गैरसैंण की बात करें तो गैरसैंण कुमाऊं और गढ़वाल जो क्षेत्र हैं उनका केंद्र बिंदु माना जाता है। आप कह सकते हैं कि जो गढ़वाल और कुमाऊं क्षेत्र है उनका केंद्र बिंदु गैरसैंण है। और स्थिति के कारण गैरसैंण को रमाशंकर ने कोशिश समिति ने राज्य की राजधानी के लिए उपयुक्त स्थान माना था, जो कि चाय के बागानों के लिए प्रसिद्ध है। ध्यान रखिएगा, चाय की बागों के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। ये कोशिश समिति है, ध्यान रखिए कोशिश नहीं है, ये कौशिक समिति है। कौशिक समिति ने गैरसैंण को यहाँ की राजधानी, उत्तराखंड की राजधानी बनाने का कहा था, क्योंकि गढ़वाल और कुमाऊं का एक मध्य का क्षेत्र है, एक बीच का बिंदु है, जिससे कि दोनों क्षेत्रों में एक जो विवाद की स्थिति उत्पन्न हुई थी वो विवाद की स्थिति उत्पन्न ना होती। और साथ-साथ में यह राज्य की राजधानी के लिए एक फेमस स्थान माना जा सकता था, क्योंकि मैंने आपको बताया कि गढ़वाल और कुमाऊं क्षेत्र का बिंदु है और चाय के बागानों के लिए बहुत अधिक फेमस है। इसी के साथ साथ अगला देख लेते हैं, अगला पर्यटक स्थल है हमारा ओली। यदि ओली की चर्चा की जाए तो ओली मोटर मार्ग द्वारा आप जा सकते हैं, जोशीमठ से 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ हिम क्रीड़ा और पर्यटक की दृष्टि से विश्व प्रसिद्ध इसको माना जाता है। बर्फ पर जो अनेक क्रीड़ाएं होती हैं, खेलकूद होते हैं, हिम क्रीड़ा जो होती हैं, आप बिल्कुल गए होंगे, आपने करी भी होंगी, तो ये सभी आपको ओली में देखने को मिलेगी। इसी के साथ साथ अगला स्थल है पर, आ, हमारा पर्यटक स्थल, वह है आपका माणा। यदि माणा की बात करें तो बद्रीनाथ से 4 किलोमीटर दूर स्थित है और भारत के अंतिम गाँव में से एक है आपका माणा। ध्यान रखिएगा, माणा जो भारत का अंतिम गांव है, इसके बाद आपकी बॉर्डर लग जाती है दूसरे देश की। और यहाँ कई दर्शनीय स्थल है, जैसे मुचकुंद गुफा, गणेश गुफा, व्यास गुफा, अनसुईया देवी का मंदिर, भीम पुल माणा से आपके संबंधित है। यहाँ घंटाकर्ण मंदिर भी स्थित है और इस गांव में मार्छा जनजाति निवास करती है। अब जनजाति के बारे में अगर आपको देखना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, जाति जनजाति को मैंने बहुत अच्छे तरीके से बहुत बेहतरीन वाला वीडियो बनाया है, आप उसको देख लीजिएगा। तो जो मार्छा जनजाति है वो आपको माणा में आपको देखने को मिल जाएगी। ये था आपका चमोली जिला। आइए शुरू करते हैं हरिद्वार जिले के बारे में। तो हरिद्वार जिले की यदि चर्चा की जाए तो देखते हैं कि हरिद्वार में कौन-कौन से पर्यटक स्थल हैं। तो आइए शुरू करते हैं। हरिद्वार शिवालिक श्रेणी के विल्व एवं नील पर्वतों के मध्य बसा हुआ है। ध्यान रखिएगा, जो शिवालिक श्रेणी का विल्व तथा नील पर्वत के मध्य का जो क्षेत्र है वह हरिद्वार है। और हरिद्वार के पर्यटक स्थलों की बात करें तो हरिद्वार में बहुत सारे पर्यटक स्थल हैं। आइए शुरू करते हैं हरिद्वार के पर्यटक स्थल। सर्वप्रथम हम देखेंगे हर की पौड़ी।
राजा विक्रमादित्य ने अपने भाई की याद में हर की पौड़ी का निर्माण कराया था, जो कि हरिद्वार जिले में स्थित है। और यह जो हर की पौड़ी घाट है यह संपूर्ण भारत में फेमस है। ध्यान रखिए, हर की पौड़ी घाट है, यह संपूर्ण भारत में फेमस है और इस पवित्र स्थान को ब्रह्मकुंड के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, जो हर की पौड़ी है इसको ब्रह्मकुंड के नाम से भी जाना जाता है। और हर की पौड़ी वह स्थान है जहाँ से पवित्र नदी गंगा को पहाड़ों को छोड़कर मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है, जहाँ प्रत्येक बारह वर्ष में महाकुंभ लगता है, अर्थात सिंहस्थ लगता है या महाकुंभ कह सकते हैं उसको आप। और प्रत्येक छः वर्षों में अर्धकुंभ मेले का आयोजन भी किया जाता है। ध्यान रखिएगा, प्रत्येक बारह वर्षों में महाकुंभ और प्रत्येक छः वर्षों में हाफ ईयरली में, हाँ सॉरी हाफ मतलब बारह का हो गया आधा छः, तो हाफ सिक्स मतलब सॉरी छोड़िए उसको, छः वर्षों में अर्धकुंभ मेले का आयोजन यहाँ पर किया जाता है। इसी के साथ साथ चंडी देवी मंदिर हरिद्वार का एक महत्वपूर्ण पूजा स्थल है। इसी के साथ साथ शांति कुंज का आपने नाम सुना होगा, तो शांति कुंज जो है उसकी स्थापना सन उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रवर पंडित आचार्य श्री राम के द्वारा हुई थी, उनके संरक्षण में हुई थी शांति कुंज की स्थापना। और यह स्थान गायत्री तीर्थ के रूप में आपको देखने को मिलेगा हरिद्वार जिले में। इसी के साथ साथ सप्तऋषि आश्रम का नाम आपने जरूर सुना होगा। सप्तऋषि आश्रम का पौराणिक महत्व है अपने आप में। यहाँ गंगा जी की सात धाराओं में विभक्त होकर बहती हैं। जो गंगा जी हैं वे अपनी अलग अलग सात धाराओं में विभक्त होकर बहती हैं, इसलिए यह क्षेत्र सप्त सरोवर सप्तऋषि के नाम से प्रसिद्ध है। यहाँ पर सप्तऋषि आश्रम भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगला है हमारा हरिद्वार जिले का मनसा देवी मंदिर। यदि हम हरिद्वार जिले के मनसा देवी मंदिर की बात करें तो पश्चिम में हरिद्वार जो नगर है उसके पश्चिम में स्थित है और शिवालिक के बिल्व शिखर पर स्थित है। ध्यान रखिएगा, जो शिवालिक का बिल्व है शिखर, उसके शिखर पर स्थित है। और इस मंदिर में जरत्कारु ऋषि की पत्नी सर्पराज्ञी देवी, जिन्हें माता मनसा के नाम से भी जाना जाता है, उनकी तीन मुख्य और पांच भुजा वाली अष्टनाग की मूर्ति स्थापित है मनसा देवी मंदिर में। इसी के साथ साथ रुड़की की यदि बात करें तो रुड़की का आपने नाम सुना होगा। रुड़की जो है वह अभी आईटी सेक्टर में भी बहुत फेमस है, आइए हम बात करेंगे उसकी भी। तो रुड़की की यदि बात करते हैं तो जो रुड़की है यह गंगा नहर के दोनों ओर सोनाली नदी के दक्षिण में स्थित है, जो कि हरिद्वार का एक उपनगर है। और गंगा नहर की जो परिकल्पना है वह गवर्नर थॉमसन, ध्यान रखिएगा गवर्नर थॉमसन तथा इसका जो निर्माण है वो कर्नल के कर्नल पी वी काकले ने की थी। और एशिया के जो प्रथम इंजीनियर कॉलेज है Thomas college of civil engineer, इसकी स्थापना अठारह में रुड़की में की गई थी। ध्यान रखिएगा, एशिया का जो प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज है जिसका नाम है Thomas college of civil engineering, इसकी स्थापना 1847 में रुड़की में की गई थी। कहाँ की गई थी? रुड़की में की गई थी। और 22 दिसंबर अठारह सौ इक्यावन को रुड़की से पिरान कलियर के बीच रेल इंजन दो मालवाहक डिब्बों के साथ रवाना हुआ था। और रुड़की के प्रमुख पर्यटक स्थल में हजरत अलाउद्दीन अहमद साबिर की दरगाह, जो कि पिरान कलियर हैं, और यह हिंदू तथा मुस्लिम दोनों धर्मों के लिए एक एकता की मिसाल मानी जाती है। ध्यान रखिएगा, हजरत अलाउद्दीन अहमद की मज़ार।
इसी के साथ साथ कनखल उपनगर की यदि आपने नाम सुना होगा कनखल, तो कनखल जो उपनगर है वो हरिद्वार के दक्षिण में स्थित है और सीताकुंड नामक जो स्थल है यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको। साथ में दक्षेश्वर महादेव, तीला भंटेश्वर महादेव, नारायणी शिला, महाविद्या मंदिर, शमशान मंदिर, रामेश्वर मंदिर, महिषासुरी मंदिर तथा दक्ष प्रजापति की जो राजधानी थी वो भी कल खल उपनगर दक्ष प्रजापति की राजधानी भी रही है। इसी के साथ साथ भीमगोड़ा की यदि बात की जाए तो भीमगोड़ा हर की पौड़ी के पास एक कुंड है जिसे कहा जाता है, जो भीम के घोड़े हैं उसकी टाप से बना हुआ है ये, इसे कहते हैं भीमगोड़ा। अगला है आपका बिल्केश्वर मंदिर जो कि बिल्व पर्वत की तलहटी में स्थित है और भगवान शिव को समर्पित है। मान्यता है कि इसी स्थान पर माता पार्वती ने शिव प्राप्ति के लिए तप किया था यहाँ पर, इसलिए यहाँ के जो भोलेनाथ जी के मंदिर है यहाँ पर बेलपत्र भी अधिक से अधिक चढ़ाए जाते हैं और कहा जाता है कि जो माता पार्वती है उन्होंने शिव पार्वती सॉरी शिव जी को प्रसन्न करने के लिए यहीं पर तप किया था। अगला है हमारा त्रिजुगी नारायण मंदिर। यदि त्रिजुगी नारायण मंदिर की बात करें तो यह मंदिर रुद्रप्रयाग में स्थित है, जहाँ पर शिव पार्वती के विवाह का स्थान माना जाता है। यह अखंड धुना वर्षों से प्रज्वलित है। ध्यान रखिएगा, अखंड धुना वर्षों से प्रज्वलित है। अगला है आपका कालीमठ सिद्धपीठ। यदि मैं कालीमठ सिद्धपीठ की बात करूं तो कालीमठ सिद्धपीठ रुद्रप्रयाग से 49 किलोमीटर की दूरी पर सरस्वती नदी के दाईं ओर स्थित है। ध्यान रखिएगा, सरस्वती नदी के दाईं ओर स्थित है और कालिदास जी का जो जन्म स्थल है वो कविलता गांव, वो भी आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ साथ सोनप्रयाग का आपने नाम सुना होगा जो कि रुद्रप्रयाग से 73 किलोमीटर की दूरी पर बसुकी और मंदाकिनी बसुकी और मंदाकिनी नदी के संगम पर स्थित है। तो क्वेश्चन आ गया कि सोनप्रयाग कहाँ पर स्थित है, माफ कीजिएगा, तो बसुकी और मंदाकिनी नदियों के संगम पर स्थित है। इसी के साथ साथ गौरीकुंड रुद्रप्रयाग से 77 किलोमीटर पर तथा सोनप्रयाग से 5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जहां से केदारनाथ की पैदल यात्रा शुरू होती है। यहां पर गर्म जल का कुंड तथा गौरा देवी भी आपको मंदिर देखने को मिल जाएगा। ये थी हरिद्वार के पर्यटक स्थल। आइए देखते हैं अगला क्षेत्र है हमारा रुद्रप्रयाग। तो शुरू करते हैं रुद्रप्रयाग के बारे में। तो रुद्रप्रयाग की यदि बात की जाए तो रुद्रप्रयाग पंच प्रयागों में से एक माना जाता है और अलकनंदा मंदाकिनी के संगम पर स्थित है। माना जाता है एक है ही सही, और अलकनंदा मंदाकिनी के नदी जो है उनके संगम पर स्थित है रुद्रप्रयाग। और रुद्रप्रयाग के यदि पर्यटक स्थल देख लेते हैं, आइए शुरू करते हैं। तो राज्य में जो पंच केदार हैं उनमें से तीन केदार, केदारनाथ, तुंगनाथ और मदमहेश्वरनाथ रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। ध्यान रखिएगा, केदारनाथ, तुंगनाथ और मदमहेश्वरनाथ, ध्यान रखिएगा मदमहेश्वरनाथ जो कि रुद्रप्रयाग जिले में स्थित हैं।
और वीरकांता महाकाली मंदिर भी आपको गंगोत्री द्वार में देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ साथ कोटेश्वर महादेव जो मंदिर है वो रुद्रप्रयाग शहर से तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है कोटेश्वर महादेव मंदिर, जहाँ पर कोटेश्वर नामक प्राचीन गुफा में स्फटिक शिवलिंग स्थापित है। और धनखीगा कोटेश्वर महादेव मंदिर एक अपने आप में अतुलनीय मंदिर है। इसी के साथ साथ अगला है हमारा अगस्त मुनि। यदि मैं अगस्त मुनि की बात करूं तो अगस्त मुनि रुद्रप्रयाग से 18 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, मंदाकिनी और धुलगाड़ नदियों के संगम पर स्थित है। ये याद रखिएगा कौन सी नदी पर कौन सा क्षेत्र या कौन सा पर्यटक स्थल स्थित है, सही जोड़ी में पूछ सकते हैं। तो आपको ज्ञात होना चाहिए कि मंदाकिनी और धूलगाड़ नदियों के संगम पर अगस्त मुनि जो है वो स्थित है। यहाँ पर अगस्त मुनि समपीर्ष संपितेश्वर मंदिर भी यहाँ पर स्थित है। इसी के साथ साथ गुप्तकाशी रुद्रप्रयाग से 42 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जहाँ मुख्य रूप से विश्वनाथ मंदिर, अर्धनारीश्वर मंदिर और मणिका कर्णिका मंदिर आपको देखने को मिल जाएगा। आइए बात करते हैं अगला जिला, जहाँ पर बात करेंगे हम चंपावत क्षेत्र की। तो चंपावत नगर की यदि मैं बात करूँ तो जो चंपावत नगर है उसकी स्थापना प्रथम यंद सॉरी माफ़ कीजिएगा प्रथम चंद्रवंशी राजा सोमचंद्र के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? प्रथम चंद्रवंशी राजा सोमचंद्र के द्वारा चंपावत की स्थापना की गई थी। और चंपावत के यदि प्रमुख पर्यटक स्थलों की बात करें तो आइए देख लेते हैं। नंबर वन है हमारा ग्वाल देवता। यदि ग्वाल देवता की यदि बात की जाए तो ग्वाल देवता चंपावत के पास मंदिर स्थित है और इस मंदिर के देवता को गोरिल या गोल देवता भी कहा जाता है। इस क्षेत्र में इनकी बड़ी मान्यता है। इन्हें न्याय के अधिष्ठान देवता के रूप में भी माना जाता है और यह विश्वास किया जाता है कि अन्याय और क्रूरता से पीड़ित असहाय व्यक्ति द्वारा याद किए जाने पर ग्वाल देवता शीघ्र ही न्याय प्रदान भी करते हैं। इसी के साथ साथ अगला है हमारा देवी धुरा। यदि देवी धुरा की बात करूँ तो देवी धुरा अपने आप में बहुत प्रसिद्ध स्थान है कुमाऊं क्षेत्र का और जिसे बाराही धाम के नाम से भी जाना जाता है। लोहाघाट से अट्ठावन किलोमीटर की दूरी पर 2500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है आपका देवी धुरा। रक्षाबंधन के अवसर पर यहाँ पर आषाढ़ कार्तिका मनाई जाती है, जिसे बगवाल मेले के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, बगवाल मेले के नाम से जाना जाता है। और इस मेले में होने वाले पाषाण युद्ध, ध्यान रखिएगा इस मेले में क्या होता है, पाषाण युद्ध होता है और इस युद्ध को देखने के लिए देश विदेश से लोग यहाँ पर आते हैं। और इस खेल के बारे में जिम कार्बेट ने अपनी जो पहली पुस्तक है मैन इंटर ऑफ कुमाऊं, ध्यान रखिएगा जिम कार्बेट की जो बुक्स है मैन इंटर ऑफ कुमाऊं में लिखा है। और यदि आपको सारी बुक्स देखना है तो मैंने उसमें पढ़ाई है, आप पुरानी प्लेलिस्ट में चेक कर लीजिएगा, मैंने सारी बुक्स वहाँ पर पढ़ाई हैं। तो जो हमारे जिम कार्बेट थे उन्होंने मैन इंटर ऑफ कुमाऊं में भी लिखा है कि ये जो खेल है इसको देखने के लिए कई लोग देश विदेश से आते हैं। और कहा जाता है कि बराही धाम पूर्णगिरी का ही एक पीठ है, जहाँ चंपा देवी और ललिता ध्वज महाकाली की प्रतिष्ठा चंद्र राजाओं जो कि बारहवीं सदी में लगाई गई थी और यहाँ की देवी को बराही देवी भी कहा जाता है।
इसी के साथ साथ प्रचलित कथाओं के अनुसार शुरुआत में यहाँ चयामिल खाम, लमगड़िया खाम, गढ़वाल खाम, बालिक खामों से किसी एक खाम के एक व्यक्ति की प्रतिवर्ष बलि देने की परंपरा ही है। और कालांतर में किसी कारणवश पत्थर युद्ध की वरम जो परंपरा है वह समाप्त, सॉरी माफ़ कीजिएगा, जो किसी कारणवश पत्थर युद्ध की जो वर्तमान परंपरा है वह शुरू हुई है। और इस युद्ध में चारों खामों के जो लोग होते हैं वो दो खेमों में बढ़ जाते हैं और दो खेमों में बैठकर युद्ध या खेल में भाग लेते हैं और एक व्यक्ति के बराबर उनका रक्त बहाया जाता है। और गवर्नमेंट भी इसको अब धीरे धीरे थोड़ा सा इसको ऑफ करने की बात बराबर करती रह रही है, क्योंकि कई बार पत्थर बरसाने पे कई लोग अति अधिक से घायल हो जाते हैं, परंतु जो मान्यताएं हैं वह मान्यताएं तो बनी रहेंगी। आइए हम बात करते हैं अगले पॉइंट की। तो यहाँ पर दो प्रसिद्ध शिलाएं भी हैं, रणशिला और बाहरी शिला। ध्यान रखिएगा, रणशिला और बाराही शिला स्थित हैं और ऐसी मान्यता है कि यहाँ फैली भूरी ग्रेनाइट चट्टानें शिलाएं पांडवों द्वारा फेंकी गई थी। ध्यान रखिएगा, जो गहरी जो जो यहाँ पर जो ग्रेनाइट्स फैले हुए हैं, ये जो चट्टानें या शिलाएं फैली हुई हैं, ये जो शिलाएं हैं ये पांडवों द्वारा यहाँ पर फेंकी गई थी, ऐसा यहाँ पर माना जाता है। इसी के साथ साथ चंपावत में पूर्णगिरी शक्तिपीठ भी है और पाताल रुद्रेश्वर महादेव मंदिर भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ साथ बालेश्वर मंदिर समूह नगर के बीच में स्थित है। यहाँ उत्तम शिल्पकला का नमूना है, जिसका निर्माण बारह सौ बहत्तर में चंद्र राजाओं के द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा करवाया गया था? चंद्र राजाओं के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। इसी के साथ साथ क्रांतेश्वर महादेव चंपावत के पूर्व में एक ऊंचे पर्वत पर स्थित है और इस मंदिर को कर्मापद या कानदेव के नाम से भी जाना जाता है। इसी के साथ साथ एक हथिया नौला जो बावली है चंपावत से चार किलोमीटर दूर पर स्थित है, अद्वैत आश्रम के पैदल मार्ग पर स्थित है, जहां पर कलात्मक दृष्टि से अद्भुत नमूना है। और बालेश्वर मंदिर के निर्माण में एक मिस्त्रीगार की एक अलग कहानी थी, एक अलग उसका नमूना था, जो कि यहाँ तक यहाँ की जो कलात्मक दृष्टि है उसको आगे बढ़ाता है। इसी के साथ साथ अगला पॉइंट है हमारा जगन्नाथ। जगन्नाथ का जो प्राचीन मंदिर है वह तहसील भवन के पास में है और इस मंदिर की शिल्पकला की यदि बात करें तो यह भी एक अपने आप में बहुत उत्कृष्ट मानी जाती है। इसी के साथ साथ अगला है हमारा डेढ़ घर पे नौ पत्थरों का मकान, इसको बोलते हैं डेढ़ घर पे, और इसका हिंदी में नाम यदि बात करूँ तो वह आपका नौ पत्थर का मकान, जो कि शहर से 1.50 किलोमीटर दूर चंपावत पिथौरागढ़ मोटर मार्ग के किनारे तल्ली मांदली गांव में स्थित है। किस गांव में स्थित है? तल्ली मांदली गांव में स्थित है। और इस मकान के किसी भी कोने से गिनने पर यहाँ आपको नौ पत्थर देखने को मिल जाएंगे, इसलिए कहते हैं कि नौ पत्थरों का मकान। अगला है आपका घटोत्कच का मंदिर। आपने घटोत्कच का नाम बिल्कुल सुना होगा। घटोत्कच की यदि बात करें तो घटोत्कच का मंदिर जो शहर से दो किलोमीटर दूर है और ये भीमपुत्र थे, आप सभी को ज्ञात होगा, और इनका यहाँ पर मंदिर है। अगला है आपका बाणासुर का किला।
यदि बाणासुर के किले की यदि बात की जाए तो बाणासुर का किला चंपावत शहर से 16 किलोमीटर की दूरी पर एक पर्वत शिखर पर स्थित है। यहाँ शिव के परम भक्त बाणासुर के नाम पर यह किला बनाया गया था। बाणासुर की कहानी आपने सुनी होगी, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। अगला है आपका मायावती आश्रम। यदि मायावती आश्रम की बात करें तो लोहाघाट से 9 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और यहाँ पर स्वामी विवेकानंद को आध्यात्मिक शांति प्राप्त हुई थी। विवेकानंद ने यहाँ पर 1901 में रामकृष्ण शांति मठ की भी स्थापना की थी और मायावती आश्रम भी एक पर्यटक स्थल आपको देखने को मिल जाएगा। अगला है आपका पूर्णागिरी मंदिर। यदि पूर्णागिरी मंदिर की बात करें तो पूर्णागिरी मंदिर समुद्र तल से 3000 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और पूर्णागिरी शक्तिपीठ टनकपुर से 20 किलोमीटर, पिथौरागढ़ से 171 किलोमीटर, चंपावत से 92 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह पूरे वर्ष देश के विभिन्न भागों से दर्शनार्थी आते हैं और चैत्र नवरात्र का जो मेला लगता है उसमें पार्टिसिपेट करते हैं और जो दर्शनार्थी हैं वो जय माता दी के उद्घोष के साथ सात किलोमीटर की दुर्गम चढ़ाई को आसानी से पार कर लेते हैं। तो बोलिए जय माता दी। आइए देखते हैं अगला पॉइंट। इसी के साथ साथ देश में 108 शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ आपको यहाँ पर देखने मिलेगी, जहाँ पर सती जी की नाभि का अंग यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। मतलब कहते हैं कि देखने को तो नहीं मिलता, माफ़ कीजिएगा, यहाँ सती जी का नाभि का अंग यहाँ पर गिरा था, तो यह एक शक्तिपीठ है। इसी के साथ साथ अगला है आपका लोहाघाट। तो लोहाघाट चंपावत से 14 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और लोहावती नदी के किनारे पर स्थित है। अपने शांत वातावरण एवं प्राकृतिक सौंदर्य के कारण यह अंग्रेजों का एक प्रिय स्थान माना जाता है। इसी के साथ साथ अगला है आपका मीठा रीठा साहिब चंपावत से, जो कि 72 किलोमीटर की पथ, 72 किलोमीटर की पर लोधिया एवं राठिया नदियों के संगम पर स्थित है। इस गुरुद्वारे का निर्माण वर्ष 1960 में किया गया था तथा इसके प्रांगण में मीठे रीठे के वृक्ष हैं और कहा जाता है कि गुरु नानक जो देव हैं उन्होंने इस स्थान की यात्रा की थी। ध्यान रखिएगा। अगला है हमारा पंचकेश्वर काली, जो कि सरयू नदी के संगम पर स्थित है, जो कि लोहाघाट से 40 किलोमीटर की दूरी पर पंचकेश्वर नामक स्थान पर स्थित है, जहां पर चंपावत, पिथौरागढ़, चंपावत नेपाल की सीमा पर स्थित है। और यह जो स्थल है वो चामू या चौमुह मंदिर वार्षिक मेले के लिए प्रसिद्ध है और चौमुह को पशु रक्षक के रूप में पूजा जाता है, पशुओं के देवता भी माना जाता है, जो कि भगवान शिव से समर्पित हैं और भगवान शिव से संबंधित है यह मंदिर। अगला है हमारा श्याम ताल, जो कि इसको देख लेते हैं। तो जो श्याम ताल की यदि मैं बात करूँ तो श्याम ताल आपका चंपावत से छप्पन किलोमीटर की दूरी पर, पिथौरागढ़ से 132 किलोमीटर की दूरी पर यह ताल स्थित है, जिसका नाम है आपका श्याम ताल। और झील के तट पर स्वामी विवेकानंद आश्रम स्थित है, जो कि नीले रंग के श्याम ताल झील 1.5 किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्र में फैली हुई है और श्याम ताल अपने झूला मेले के लिए भी सुप्रसिद्ध है। इसी के साथ साथ अगला जिला है हमारा बागेश्वर जिला। यदि बागेश्वर जिले की यदि बात की जाए तो बागेश्वर जिला भीलेश्वर और नीलेश्वर पर्वतों के बीच में स्थित है। ध्यान रखिएगा, बालेश्वर जिला भीलेश्वर एवं नीलेश्वर पर्वतों के बीच बसा हुआ है। इसके पर्यटक स्थलों की बात करते हैं तो आइए शुरू करते हैं बागेश्वर जिले के प्रमुख पर्यटक स्थल। इसमें सबसे पहला है आपका कौसानी। तो कौसानी बागेश्वर से 39 किलोमीटर की दूरी पर कोसी और गरुड़ नदी के मध्य में स्थित है। तो आप क्वेश्चन आ गया कि कोसी और गरुड़ के मध्य कौन सा क्षेत्र स्थित है, तो आपको ज्ञात होना चाहिए कौसानी पर्यटक स्थल है, जहाँ पर कौशिक मुनि की तपस्थली है, जिसका नाम, इसका नाम कौसानी पड़ा। अगला है हमारा हिमालय। तो हिमालय का यहाँ जैसे विस्तृत आपको देखने को मिलेगा, मतलब पूरे राज्य में यदि आपको हिमालय अच्छे से देखना है तो आप इस स्थान में आइए, जिसे चौखम्बा, त्रिशूल, नंदा देवी, नंदाकोट, पंचचूली, नंद घूंघट की सभी चोटियाँ आपको इस क्षेत्र से देखने को मिल जाएगी और पर्यटकों का जमावड़ा आपको यहाँ पर देखने को मिलता ही रहेगा, क्योंकि एक अपने आप में एक अलग सी श्रेणी मिल रही है, एक ही जगह से इतने सारे नज़ारे देखने को मिल रहे हैं, तो बिल्कुल पर्यटकों का तो मेन काम ही होता है अधिक से अधिक नज़ारे देखे जाएँ। अगला है कत्यूर घाटी। तो कत्यूर घाटी जो है वह कौसानी के सामने स्थित है, जहाँ सूर्योदय का मनोरम दृश्य आपको देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ सन उन्नीस सौ उनतीस में महात्मा गांधी ने यहाँ पर चौदह दिन रुके थे और यंग इंडिया के नाम से अपने लेख में उन्होंने कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड कहा था। पूछ चुके हैं इसको, आईएमपी लगाइए, रेड डालिए इस लाइन को कि भैया कौसानी में 1929 में महात्मा गांधी चौदह दिन तक रहे थे और उन्होंने जो यंग इंडिया का लेख है उसमें लिखा था कि जो कौसानी है वो भारत का स्विट्जरलैंड है, मतलब भारत को स्विट्जरलैंड की संज्ञा, सॉरी माफ़ कीजिएगा, कौसानी को भारत का स्विट्जरलैंड की संज्ञा महात्मा गांधी जी द्वारा दी गई थी, ये आप याद रखिएगा। इसी के साथ साथ गांधी जी ने जिस स्थान पर प्रवास किया था उसे अनाशक्ति आश्रम का नाम दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने गीता का अनाशक्ति योग लिखा था और यहीं पर गांधी जी की शिष्या है सरला बहन का लक्ष्मी आश्रम भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ साथ यह क्षेत्र चाय के बागान के लिए भी बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है और उत्तराखंड की जो प्रसिद्ध चाय है गिरियास टी, गिरियास टी जो है ना, गिरियास चाय या गिरियास टी है, इसका उत्पादन भी आपको यहीं पर देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ साथ यहीं पर महान प्रकृति प्रेमी कवि सुमित्रा नंदन पंत की जन्मस्थली भी आपको देखने को मिल जाएगी और उनके जन्मस्थल पंत विथिका पर एक लघु संग्रहालय भी यहाँ पर स्थापित किया गया है, जिसमें सुमित्रा नंदन पंत की कई रचनाएं आपको देखने को मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ प्रसिद्ध लोक संगीतज्ञ गोपीदास जी हैं, वो भी कौसानी के सौंदर्य के अधिक प्रभावित हुए थे, ये भी एक कहा जा सकता है। इसी के साथ साथ कौसानी के निकट ही पिनाकेश्वर का जो मंदिर है वो दस किलोमीटर दूरी पर स्थित है। बूरा पीपनाथ जो कि पाँच किलोमीटर स्थित है और भगोट एक क्षेत्र है, ये सभी के सभी एक प्रसिद्ध स्थल हैं। इसी के साथ साथ बागनाथ मंदिर बागेश्वर शहर के निकट गोमती और सरयू नदी के संगम पर स्थित है। अब क्वेश्चन आ गया कि गोमती और सरयू नदी के संगम पर कौन सा मंदिर स्थित है, तो आपको ज्ञात होना चाहिए बागनाथ मंदिर है गोमती और सरयू नदी के मध्य में स्थित। इसी के साथ साथ अगला है हमारा भद्रकाली शक्तिपीठ बागेश्वर से 33 किलोमीटर की मतलब 33 किलोमीटर पर स्थित है, जहां देवी के तीन स्वरूप महाकाली, महालक्ष्मी और महासरस्वती की मूर्तियां आपको देखने को मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ बैजनाथ जो है वो बागेश्वर से 26 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और गोमती नदी के तट पर स्थित है और यह एक मंदिर समूह है और इस समूह के मंदिरों में कांस्य की प्रतिमा प्रतीत होती है, जो कि पार्वती की पत्थर की विशाल मूर्ति भी यहाँ पर स्थापित की गई है। तो आप कह सकते हैं कि कांस्य की जो मूर्ति है वो यहाँ पर प्रतीत होती है, ये आपको ज्ञात होना चाहिए। और कोट भ्रामरी की यदि बात करूँ तो कोट भ्रामरी नंदा मंदिर बैजनाथ से पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और डंगोली के पास यह मंदिर आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ साथ पांडु स्थल भी एक उत्तराखंड का बागेश्वर का एक प्रमुख प्रसिद्ध स्थल है, जो कि बागेश्वर से 28 किलोमीटर की दूरी पर कुमाऊं तथा गढ़वाल सीमा पर स्थित है। कहा जाता है कि जो पांडव है उन्होंने जब अज्ञातवास किया था तो श्री कृष्ण जन्माष्टमी के यहाँ पर ही मतलब अज्ञावास अज्ञावास किया था, तो उसे पांडु स्थल के नाम से जाना जाता है। और श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर यहाँ पर मेला भी आयोजित किया जाता है। अगला है बहुत फेमस उत्तराखंड की फूलों की घाटियाँ। अब उत्तराखंड में ये हमारा अगला टॉपिक है। हमने यहाँ पर सारे जिलों के बारे में विवरण आपको बता दिया है। कुछ हमने देखा पार्ट नंबर 23 के इस वीडियो में, कुछ हमने देखा था वीडियो क्रमांक 22 में। यदि आपने इस वीडियो को पहली बार देखा है तो इसके पहले का वीडियो जरूर देखिएगा, उसमें हमने इसके पहले का पढ़ाया है। आइए शुरू करते हैं उत्तराखंड की फूलों की घाटियाँ। तो उत्तराखंड में पाई जाने वाली विभिन्न फूलों की जो घाटियाँ हैं उनका वर्णन कुछ इस प्रकार है। सबसे पहला है आपका भुंडार की फूलों की घाटी। सबसे पहले की यदि हम बात करें तो वह है आपका भुंडार की फूलों की घाटी। यदि मैं भुंडार की फूलों की घाटी की बात करूं तो इस नयनाभिराम फूलों की घाटी का सर्वप्रथम परिचय सन 1931 में प्रसिद्ध पर्वतारोही फ्रैंक स्मिथ ने विश्व को कराया था। ध्यान रखिएगा, फ्रैंक स्मिथ जो हैं प्रसिद्ध पर्वतारोही, उन्होंने भुंडार की फूलों घाटी का बोल सकते हैं कि परिचय उन्होंने 1931 में करवाया। और स्मिथ ने इस रमणीय स्थल पर एक पुस्तक भी लिखी है, द वैली ऑफ फ्लावर्स, जिसको पूछ चुके हैं कि इसके रचनाकार कौन है, तो वह है आपके स्मिथ। इसी के साथ साथ इंग्लैंड के क्यू बॉटनिकल गार्डन की ओर से मैडम जॉन मार्गरेट से लेक 1939 में इन फूलों की घाटी में पहुंची और यहीं पर 4 जुलाई 1990 को फूलों की गोद में सदा के लिए सो गई, जिसे भुंडार की फूलों की घाटी महाभारत काल की भी मानी जाती है। मतलब आप कह सकते हैं कि जो भुंडार की फूलों की घाटी है वह महाभारत काल की मानी जाती है। अगला है हमारा मांझी वनों की फूलों की घाटी।
यदि मांझी वनों की फूलों की घाटी की बात की जाए तो उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश की सीमा पर यह फूलों की घाटी स्थित है, जो कि समुद्र तल से 16,130 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। लंबा चौड़ा मीलों तक फैला हुआ है और मांझी वन का सुंदर मैदान जिसमें ब्रह्मकमल, लेसर जयान, फेंड कमल आदि फूल खिलते रहे हैं और इस वन के लिए मार्ग चकराता हिमालय तथा उत्तरकाशी जिले के भटवाड़ी नामक स्थान से भी आपको रास्ता मिल जाएगा। अगली फूलों की घाटी है सुखी और घराली की फूल घाटियाँ। यदि सुखी और घराली की फूल घाटियों की बात की जाए तो उत्तरकाशी से गंगोत्री मोटर मार्ग पर 40 मील का दूरी पर सुखी गांव है और इस गांव के लगभग तीन मील पर सुखी शिखर है और गांव की सीमा के पश्चात पाँच किलोमीटर लंबा डेढ़ मील चौड़ा फूलों का मैदान शुरू हो जाता है, जिसे नागसोड़ भी कहते हैं। ध्यान रखिएगा, इसे नागसोड़ भी कहते हैं। अगर पूछ लिया नागसोड़ किसे कहते हैं तो आपको ज्ञात होना चाहिए। और इसे हरे भरे विशाल मैदान में सूरज कमल, विषकंडार, जंगली गुलाब, अनेक प्रकार के फूल खिलते हैं। यहाँ नागराज देवी तथा कृष्ण नारियों के मंदिर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। अगला है हमारा फोर्थ नंबर आली गुरसो फूलों की घाटी। यदि आली गुरसो फूलों की घाटी की यदि बात करें तो जोशीमठ से पाँच मील दूर यदि आप जाएंगे तो यह क्षेत्र आपका, यह फूलों की घाटी आपको देखना शुरू हो जाएगी, मिलना शुरू हो जाएगी। और इस फूल घाटी में प्रेमूला के बैंगनी गहरे लाल रंग के फूल अधिक खिलते हैं और वज्रदंती के पीले फूल, आयरिश के फूल भी यहाँ पर अधिक खिलते हैं, जो कि यहाँ की प्रमुख विशेषता मानी जाती है। अगला है आपका कुमारी की फूलों की घाटी। और जिस प्रकार नाम है उसी प्रकार इसका काम है। तो जो कुंवारी फूलों की घाटी है वो कुमारी या कुमारी हिमवान की जो पुत्री हैं पार्वती ने अपने आर्यदेव शिव को प्राप्त करने के लिए जिस क्षेत्र में कठिन तप किया वही क्षेत्र कुंवारी फूल घाटी मानी जाती है। मतलब माँ पार्वती ने जो कॉन्सेप्ट है हिमवान की पुत्री जो पार, माँ पार्वती हैं उन्होंने श्री देव अपने जो शिवजी हैं उनको प्रसन्न करने के लिए यहाँ पर कठिन तप किया था और वही क्षेत्र आपका कुमारी फूलों की घाटी के नाम से जाना जाता है। इसी के साथ साथ इसी के पास में तिब्बत जाने का दर्रा भी है और कुमारी के नाम से ही कुमारी पास के नाम से विश्वात है, विख्यात है। यहाँ जाने का मार्ग चमोली से होकर भी जाता है। अगला है आपका हर की दून फूलों की घाटी। यदि हरकी दून फूलों की घाटी की यदि बात की जाए तो उत्तरकाशी जिले के रवाई परगने के पट्टी पंचगाई स्थित फतेह पर्वत पर मनोहारिणी फूल की घाटी स्थित है और जो कि हरकी दून सात से आठ मीट, मील के विस्तार के मैदान में फैली हुई है। ध्यान रखिएगा, ग्यारह हजार सात सौ मीटर की ऊंचाई पर हरकी दून ईश्वर की सौंदर्यमय अद्भुत घाटी के नाम से विख्यात है और इस घाटी में मखमली हरिदून, असंख्य पुष्प, मूल्यवान औषधियाँ आपको देखने को मिल जाएगी। अगली फूलों की घाटी का नाम है मदमहेश्वर फूलों की घाटी। देखिए इतने डिटेल सिर्फ और सिर्फ आपको स्टडी फॉर civil services देता है जितनी क्वालिटी के साथ। तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा और चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं मदमहेश्वर फूलों की घाटी।
यदि मदमहेश्वर फूलों की घाटी की बात करें तो पंच केदार जो कि केदारनाथ, तुंगनाथ, कल्पनाथ, मदमहेश्वर एवं रुद्रनाथ में मदमहेश्वर का विशिष्ट स्थान है। यह फूल घाटी केदारनाथ मार्ग के अति समीप स्थित है, जो कि फूलों घाटी सात किलोमीटर लंबी, तीन किलोमीटर चौड़ी है। यहाँ पर यहाँ के जो फूल हैं वह दिन में लाल तथा रात में नीले रंग के अधिक दिखते हैं, ध्यान रखिए यहाँ की विशेषता है, परंतु ऐसा कहा जाता है। परंतु यदि आप देखेंगे तो जो लाल और नीले रंग के फूल हैं वह मदमहेश्वर की फूलों की घाटी में आपको देखने को अधिक मिलेंगे। इसी के साथ साथ अगला है आपका कल्पनाथ की फूलों की घाटी। यदि कल्पनाथ की फूलों की घाटी की बात की जाए तो कल्पनाथ की फूल घाटी बद्रीनाथ क्षेत्र में स्थित है। जोशीमठ के रास्ते में यह एक गांव है। कौन सा गांव है आपका? उर्गम गांव। ध्यान रखिएगा, एक गांव है उर्गम गांव, मैं यहाँ पर टिक कर देता हूँ, उर्गम गांव है। और इस गांव से डेढ़ मिनट पर गुफा के अंदर कल्पनाथ शिव जी का एक शिवलिंग है और गुफा के ऊपर पहाड़ है, आमने सामने की फूलों की तीन चार किलोमीटर की घाटी है और गुफा के ऊपर भी फूलों का मखमली ढलवा मैदान है, जो कि एक अत्यंत रमणीक क्षेत्र है। कल्पनाथ की फूलों की घाटी के नाम से जाना जाता है। अगला है आपका क्षेत्र है रुद्री हिमालय की फूलों की घाटी। यदि हम रुद्री हिमालय की फूलों की घाटी की बात करें तो रुद्रनाथ से रुद्रनाथ 12000 किलोमीटर, पंच केदार, केदारनाथ, तुंद्रनाथ, रुद्रनाथ, कल्पेश्वर तथा मदमहेश्वर में से एक केदारनाथ, सॉरी एक केदार है। और रुद्रनाथ जाने के लिए अभी कोई मार्ग नहीं है, यहाँ से कच्चे राग कच्चे मार्ग पर ही जाना पड़ता है। और ध्यान रखिएगा बारह हज़ार किलोमीटर, यहाँ पर थोड़ा मिसप्रिंट है ये, बारह हज़ार किलोमीटर स्क्वायर है, ध्यान रखिएगा वो। और रुद्रनाथ जाने के लिए गोपेश्वर चमोली से दो मार्ग हैं, एक गोपेश्वर से गंगोल गांव सात मीटर मील और दूसरा जो रास्ता है वह गोपेश्वर से सुखताल होते हुए तेईस मील का है, जो कि रुद्री हिमालय की फूलों की घाटी तक पहुंचता है। और रुद्रनाथ जाने के लिए बेमरू गांव अंतिम गांव है, यहीं पर रुद्र हिमालय फूल घाटी आपको देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ साथ अगली फूलों की घाटी है हमारी पंवाली कांठा की फूलों की घाटी। यदि पंवाली कांठा की फूल घाटियों की बात की जाए तो टिहरी जनपद से पंवाली कांठा ध्रुत होकर उत्तरकाशी से गंगोत्री होकर पहुंचा जा सकता है। यहाँ पर कई घाटियाँ आपको देखने को मिल जाएंगी जो कि फल फूलों से भरी रहती हैं। यहाँ पर औषधियों का आ, बोल सकते हैं कि एक अद्भुत अकूत नहीं है, ये अद्भुत भंडार है। यह फूल घाटी 12 से 20 मील तक, सॉरी 15 से 20 मील तक फैली हुई है। अगली फूलों की घाटी है हमारी कुश कल्याण और सहस्त्रताल की फूल घाटियाँ। यदि कुश कल्याण और सहस्त्रताल की फूल घाटियों की यदि बात करें तो जोराई और कुश कल्याण सहस्त्रताल की फूल घाटियों को 14,500 फीट समुद्र तल से ऊंची हिमालय की चोटी विभाजित करती है और जोराई से दो मील ऊंचे पहाड़ को पार कर कुश कल्याण की फूल घाटी में पहुंचा जा सकता है। किस गांव से? जोराई गांव से। यहाँ पर विविध प्रकार के पुष्प, मखमली भूमि है और इस फूल घाटी का जो नाम है वो कोटालो की हारी है। कोटालो का अर्थ होता है अस्पर अप्सराओं में से यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनका कहना है कि यहाँ अधिक देर तक ठहरने पर अप्सराएं मनुष्य का हरण कर लेती हैं। ध्यान रखिएगा, जो अप्सराएं हैं वह मनुष्य का हरण कर लेती हैं। तो भैया कुछ कल्याण और जो सहस्ताल की फूल घाटियाँ हैं यहाँ पर अधिक देर तक ना रुकिएगा, है ना, ऐसा कहा जाता है। अब जो भी हो वो बात की बात है, हमको उससे कोई मतलब नहीं है। परंतु यहाँ की जो विविध प्रकार के जो पुष्प हैं वो मखमली फूल यहाँ की जो भूमि है यहाँ की प्रमुख विशेषता है। और कहा जाता है कि जो अप्सराएं हैं जिनको कोटालो कहा जाता है, ये जो अप्सराएं हैं वो स्थानीय लोगों को अधिक देर तक जो स्थानीय लोग ठहरते हैं उनको उठाकर ले जाती हैं, उनका हरण कर लेती हैं। आइए देख लेते हैं अगला टॉपिक है हमारा उत्तराखंड की प्रमुख शिलाएं और गुफाएं। एक तरफ नाम है आपका और एक तरफ है आपका स्थान। सबसे पहले हम देखेंगे व्यास गुफा। तो व्यास गुफा है आपकी बद्रीनाथ में, गणेश गुफा बद्रीनाथ, स्कंद गुफा बद्रीनाथ, मूचकंद गुफा बद्रीनाथ और राम गुफा बद्रीनाथ में आपको देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ साथ गोरखनाथ गुफा भक्त्याना श्रीनगर, वशिष्ठ गुफा टिहरी उत्तरकाशी, भरत गुफा लंगासू के पार गिरसा में स्थित है, हनुमान गुफा लंगासू के पास गिरसा में स्थित है, शंकर गुफा देवप्रयाग में स्थित है, भीम गुफा केदारनाथ में स्थित है और ब्रह्म गुफा आपका केदारनाथ में आपको देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ साथ कुमाऊं क्षेत्र की गुफाओं की बात करते हैं। स्मर गुफा पिथौरागढ़ और गंगोली घाट पर स्थित है, सुमेरु गुफा पिथौरागढ़ तथा गंगोली घाट पर स्थित है, गणनाथ गुफा, गणनाथ गुफा आपकी अल्मोड़ा में स्थित है। ध्यान रखिएगा, जो गणनाथ गुफा है वह आपकी अल्मोड़ा में स्थित है। पंडुखोली गुफा, तो पंडुखोली गुफा आपकी अल्मोड़ा में स्थित है और कल्पेश्वर गुफा, तो कल्पेश्वर गुफा भी आपकी चमोली में स्थित है। तो ये थे आपकी कुछ गुफाएं और उनके क्षेत्र। आइए देखते हैं अगला टॉपिक है हमारा पवित्र शिलाएं और गढ़वाल। पवित्र शिलाएं देख लेते हैं हम गढ़वाल क्षेत्र की पहले। देखिए आपको मैंने क्षेत्र वाइज बताई है जिससे आपको समझ में आ जाए कि किस क्षेत्र की कौन कौन सी शिलाएं हैं। तो आइए शुरू करते हैं। चरण पादुका शिला वो आपकी बद्रीनाथ की है, गरुड़ शिला बद्रीनाथ, नारद शिला बद्रीनाथ, नरसिंह शिला बद्रीनाथ, वराह शिला बद्रीनाथ, चंद्रकिला तुंगनाथ और काला शिला है आपकी काली मठ के ऊपर एक शिला है। इसी के साथ साथ भृगशिला या ध्रुव शिला जो कि 2013 के आपदा के समय प्रकट हुई थी वह केदारनाथ में है। और भीमशिला मानाग्राम केदारनाथ, भागीरथी शिला गंगोत्री उत्तरकाशी, शिला समुद्र रूपकुंड त्रिशूल अंचल में स्थित है। आइए बात करते हैं अगले टॉपिक की, उत्तराखंड के चार धाम और पंचबद्री, पंचकेदार एवं पंचप्रयाग। देखिए मैंने बड़ा बड़ा क्यों लिखा है, आप लोगों को समझ में आ जाए। उत्तराखंड के चारों धाम, पंचबद्री, पंचकेदार और पंचप्रयागों के बारे में हम देखेंगे। उत्तराखंड अपने मंदिरों और मठों की बहुलताओं के कारण हिंदू धर्म में विशेष महत्व रखता है और विभिन्न मंदिर और मठों की उपस्थिति के कारण ही उत्तराखंड को देवभूमि के नाम से जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर इतने देवों के, इतने देवी देवताओं के मंदिर हैं कि आपको देखने को बहुत सारे मिल जाएंगे। धार्मिक पर्यटन स्थल के रूप में भी उत्तराखंड का नाम भारतीय परिप्रेक्ष्य में महत्वपूर्ण माना जाता है। आइए शुरुआत करते हैं उत्तराखंड के चारों धाम से। आपने नाम सुना होगा या आप लोग गए होंगे उत्तराखंड के चारों धाम, तो देख लेते हैं। सबसे पहले केदारनाथ की बात करेंगे तो केदारनाथ शिव के बारह, शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। ये एक स्थापित है केदारनाथ का मंदिर और केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जनपद में समुद्र तल से तीन हजार पाँच सौ चौरासी मीटर की ऊंचाई मंदाकिनी नदी के शीर्ष पर स्थित है। ध्यान रखिएगा, किसके शीर्ष पर स्थित है? मंदाकिनी नदी के शीर्ष पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो जो शिवजी हैं, शिवजी के जो बारह बोल सकते हैं कि जो ज्योतिर्लिंग है उनमें से एक ज्योतिर्लिंग है आपका केदारनाथ का मंदिर। और केदारनाथ मंदिर के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे। इस मंदिर का निर्माण कत्यूरी शैली में किया गया है। ध्यान रखिएगा, पूछ सकते हैं किस शैली में किया गया है, कत्यूरी शैली में किया गया है, जिसमें भूरे रंग के विशाल पत्थरों का प्रयोग किया गया है। इसी के साथ साथ प्रतिकूल जलवायु के कारण यह मंदिर अप्रैल से नवंबर महीने तक ही दर्शन हेतु खुला रहता है। और केदारनाथ जो त्रासदी हुई थी उसमें मंदिर को क्षति नहीं पहुंची थी, थोड़ी बहुत पहुंची थी, आप लोगों ने देखा होगा, परंतु आसपास का जो क्षेत्र था बहुत बहुत ज़्यादा हमने देखा था कि बहुत ज़्यादा उसमें क्षति पहुंची थी। और मैंने ये पढ़ाया भी है, ध्यान रखिएगा, आप देख लीजिएगा प्ले लिस्ट में जाकर, आपदा और प्राकृतिक विपदा वाला जो टॉपिक है उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। और केदारनाथ के लिए गौरीकुंड से चौदह किलोमीटर की ट्रैकिंग भी करना पड़ती है, तब जाकर आप केदारनाथ के दर्शन आपको मिलते हैं। अगला चारों धाम में से है आपका बद्रीनाथ। यदि बद्रीनाथ की बात करें तो बद्रीनाथ धाम चमोली जनपद पर स्थित है। यहाँ चारों धाम में सबसे महत्वपूर्ण धाम है काले शालिग्राम से निर्मित बद्रीनारायण की मूर्ति प्रत्येक वर्ष नवंबर के महीने में ज्योतिर्मठ ले जाई जाती है, जहां व्यास गुफा तथा भीमपुल पर स्थित है। इसे महाभारत तथा पुराणों में मुक्तिदाता, योग सिद्धा, बद्रीवन, विशाल आदि के नाम से संबोधित किया गया है बद्रीनाथ जी को। और बद्रीनाथ धाम के पुजारियों को क्या कहा जाता है? रावल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रावल। तो बद्रीनाथ के पुजारियों को रावल कहा जाता है और ये दक्षिण भारत के महान दार्शनिक शंकराचार्य के वंशज माने जाते हैं। अगला है हमारा गंगोत्री। यदि गंगोत्री की बात की जाए तो गंगोत्री गंगा नदी का एक उद्गम स्थल है और गंगा जी का मंदिर समुद्र तल से तीन हज़ार अड़तालीस मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह स्थान उत्तरकाशी से सौ किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और दीपावली के दिन इस मंदिर के कपाट बंद हो जाते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ भागीरथी का एक मंदिर है जिसमें गंगा, लक्ष्मी, पार्वती, मां अन्नपूर्णा देवी की मूर्ति भी आपको देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ साथ गोरख सेनापति जो अमरेंद्र सिंह थापा है, उन्होंने इस मंदिर का निर्माण अठारहवीं शताब्दी में कराया था। पूछ सकते हैं किसने करवाया था, तो जो गोरखा सेनापति अमर सिंह थापा जी थे, उन्होंने इस मंदिर का निर्माण 18वीं शताब्दी में करवाया था। अगला है आपका यमुनोत्री। यदि मैं यमुनोत्री की बात करूं तो आपको नाम समझ में आ रहा होगा कि यमुना नदी का उद्गम स्थल है यमुनोत्री। बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने, यमुनोत्री जो कि यमुना नदी का उद्गम स्थल है, समुद्र तल से 3235 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यमुना जी का मंदिर उत्तरकाशी जिले में स्थित है और पानी के मुख्य स्रोतों से एक सूर्यकुंड है जहां पर इसका पानी अत्यधिक गर्म होता है और मंदिर के प्रांगण में एक विशाल शिला स्तंभ है जिसे दिव्य शिला के नाम से भी जाना जाता है। गढ़वाल जो नरेश प्रताप शाह हैं उन्होंने यमुनोत्री मंदिर का निर्माण करवाया था। कब करवाया था? 1919 में। तो पूछ सकते हैं कि यमुनोत्री मंदिर का निर्माण किसने करवाया, तो गढ़वाल नरेश प्रताप शाह ने यमुनोत्री मंदिर का निर्माण 1919 में करवाया था। अगला है आपका उत्तराखंड के पंचबद्री। यदि उत्तराखंड के पंचबद्री मंदिरों की बात की जाए तो उत्तराखंड के जो पंचबद्री मंदिर हैं उनका विवरण हम देखेंगे। तो सबसे पहला मंदिर है हमारा श्री बद्रीनाथ का मंदिर। यदि बद्रीनाथ के मंदिर की चर्चा की जाए तो पुराणों में सबसे पहले जो भूमि है बद्री का आश्रम चारों धामों में से एक प्रसिद्ध और एक पौराणिक धाम मानी जाती है। और बद्रीनाथ जी का जो मंदिर है वो नारायण पर्वत शिखरों पर स्थित है जो कि 10,300 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। ध्यान रखिएगा, जो नारायण पर्वत शिखर है उस पर ही बद्रीनाथ मंदिर आपको देखने को मिलेगी। मतलब जो नारायण पर्वत शिखर है उनके बीच में जो क्षेत्र है खाली वाला, उस क्षेत्र में बद्रीनाथ मंदिर है। और अलकनंदा नदी के किनारे गर्म पानी के चश्मे या चश्मे नहीं है, माफ कीजिएगा, गर्म पानी के स्रोत तप्त कुंड के पास चमोली में स्थित है श्री बद्रीनाथ मंदिर। अगला मंदिर है हमारा श्री आदि बद्री मंदिर। यदि आदि बद्री मंदिर की बात की जाए तो कर्णप्रयाग से 19 किलोमीटर की दूरी पर चौखुटिया रानीखेत मार्ग पर 3800 फीट ऊंचाई पर यह तीर्थ स्थल स्थित है। और श्री आदि बद्रीनाथ जी की जो मूर्तियां हैं वो श्याम वर्ण शिला पवित्र शालिग्राम पत्थर की मूर्ति है जो कि अपने आप में एक अलग विशेषता मानी जाती है। अगला मंदिर है हमारा वृद्ध बद्री मंदिर। वृद्ध बद्री मंदिर की यदि बात की जाए तो जोशीमठ से 7 किलोमीटर पीपल कोटी की दिशा में 4000 फीट की ऊंचाई पर आठी मठ नामक स्थान पर स्थित है। यहाँ पर श्री लक्ष्मी नारायण की प्राचीन मूर्ति आपको देखने को मिल जाएगी। और इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना शंकराचार्य द्वारा की गई थी, जिसे प्रथम बद्री भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रथम बद्री भी कहा जाता है। अगला है हमारा योग ध्यान बद्री मंदिर। यदि योग ध्यान बद-, योग ध्यान बद्री मंदिर की बात की जाए तो यह जोशी मठ से 8 किलोमीटर तथा बद्रीनाथ से 24 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। 15,000 फीट की ऊंचाई पर पांडुकेश्वर में स्थित है। ध्यान रखिएगा कहाँ पर स्थित है, तो पांडुकेश्वर में स्थित है योग ध्यान बद्री मंदिर। और सामने की जो ऊंची चोटियां हैं वहाँ पर पांडुशिला है, जहाँ पर पांडवों की जन्मस्थली भी है। ध्यान रखिएगा, अभी हमने पढ़ी थी। इसी के साथ साथ भविष्य बद्री मंदिर की बात की जाए तो जो भविष्य बद्री मंदिर है वह जोशीमठ से 25 किलोमीटर की दूरी पर जोशीमठ मलारी मार्ग पर स्थित है। और भविष्य बद्री मंदिर स्थित है जहाँ पर बद्री जी की आधी आकृति की मूर्ति की पूजा होती है, जो कि सुभाई गांव में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? सुभाई गांव में स्थित है।
आइए बात करते हैं उत्तराखंड के पंच केदार की। तो आइए देख लेते हैं उत्तराखंड के पंच केदार में कौन कौन से मंदिर आते हैं। पहला मंदिर आता है केदारनाथ मंदिर, जो कि समुद्र तल से तीन हज़ार पाँच सौ इक्यासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। पांडवों द्वारा स्थापित श्री केदारनाथ जी मंदिर भगवान शिव शंकर के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग है। रुद्रप्रयाग में और ऐसी मान्यता है कि जो सर्वप्रथम केदारनाथ ज्योतिर्लिंग के दर्शन के पश्चात ही बद्रीनाथ के दर्शन करे जाते हैं। मतलब पहले केदारनाथ जी के दर्शन कीजिए, फिर बद्रीनाथ जी के दर्शन कीजिए। और यहाँ पर मंदाकिनी, मधुगंगा, स्वर्गारोहिणी, सरस्वती जल, जो सरस्वती हैं, जो चारों जो जलधारा हैं हिमालय के शिखरों से प्रकट होती हैं। कौन कौन सी? मंदाकिनी, मधुगंगा, स्वर्गारोहिणी और सरस्वती। ध्यान रखिएगा, जो चारों जलधाराएं हिमालय की शिखरों से प्रकट होती हैं और शिव के पृष्ठ भाग की पूजा यहाँ पर की जाती है। इसी के साथ साथ अगला मंदिर है कल्पेश्वर मंदिर। यदि कल्पेश्वर मंदिर की बात की जाए तो चमोली में स्थित इस मंदिर में शंकर जी की जटाओं की पूजा अर्चना की जाती है और बद्रीनाथ मार्ग पर हेलंग से अलकनंदा पार कर 10 किलोमीटर की दूरी पर पंचम केदार कल्पेश्वर मंदिर स्थित है, जिसमें एक गुफा होते हुए प्रवेश करना होता है। अगला मंदिर है हमारा मदमहेश्वर महादेव मंदिर। समुद्र तल से तीन हजार चार सौ संतानवे मीटर की ऊंचाई पर रुद्रप्रयाग में मदमहेश्वर मंदिर स्थित है और जिसे द्वितीय केदारनाथ के नाम से भी जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, इसे द्वितीय केदारनाथ के नाम से जाना जाता है। भगवान शंकर का विशाल मंदिर है और उनकी नाभि की पूजा मदमहेश्वर मंदिर में की जाती है। अगला मंदिर है रुद्रनाथ मंदिर। यदि मैं रुद्रनाथ मंदिर की बात करूं तो रुद्रनाथ मंदिर भगवान शिव की पूजा नीलकंठ मुंह के रूप में की जाती है। रुद्रनाथ जी का मंदिर गोपेश्वर से तीन किलोमीटर दूर गंगोल गांव पर स्थित है। यहां से 18 किलोमीटर पैदल मार्ग से बाईस सौ छियासी मीटर की ऊंचाई पर पाषाण गुफा के भीतर रुद्रप्रयाग मंदिर स्थित है, सॉरी रुद्रनाथ मंदिर स्थित है, जहां शिव जी की रुद्र रूप की साक्षात मुख्य प्रतिमा है और यह क्षेत्र पितृ तीर्थ नाम से प्रसिद्ध माना जाता है। अगला है आपका तुंगनाथ मंदिर। यदि तुंगनाथ मंदिर की बात की जाए तो उखीमठ से 30 किलोमीटर तथा चोपता से 5 किलोमीटर की दूरी पर 3750 मीटर की ऊंचाई पर तुंगनाथ जी का मंदिर है और यह उत्तराखंड का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर माना जाता है, जहां भगवान शंकर की भुजाओं की पूजा होती है और समीप में ही रावण शिला है, जहां पर रावण ने भगवान शिव की आराधना की थी। तुंगनाथ मंदिर के पास में ही स्थित है और इस मंदिर के गर्भगृह में शंकराचार्य की प्रतिमा आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि यह जो मंदिर है वो उत्तराखंड का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित देव मंदिर है तुंगनाथ मंदिर। आइए बात करते हैं उत्तराखंड के पंच प्रयागों की, वो भी देख लेते हैं, वो क्यों छोड़ेंगे हम। बात करते हैं पंच प्रयागों की, तो सर्वप्रथम है हमारा देवप्रयाग। यदि देवप्रयाग की बात की जाए तो देवप्रयाग वह स्थान है जहाँ पर अलकनंदा का जल भागीरथी से मिलता है। यहाँ दोनों पावन नदियों का संगम है और देवप्रयाग में दोनों नदियाँ मिलकर गंगा के नाम से जानी जाती हैं, जिसमें अलकनंदा और भागीरथी नदी मिल जाती है। यदि आपको नदी पढ़ना है तो आप देख लीजिएगा, उत्तराखंड का अपवाह तंत्र वाला वीडियो जिसमें सारी नदी समझाई गई हैं। और उत्तराखंड में पंचप्रयाग में एक देवप्रयाग भी माना जाता है और देवप्रयाग को देव शर्मा नाम से एक तपस्वी ने बसाया था। यहाँ स्थित रघुनाथ मंदिर का एक पौराणिक अपने आप में महत्व है। और सीढ़ियों से, सॉरी माफ कीजिएगा, जो संगम है, संगम से सीढ़ियाँ सीधी रघुनाथ मंदिर तक आती हैं, जिसकी प्रतिष्ठापना आदि शंकराचार्य ने की थी। इसी के साथ साथ देवप्रयाग समुद्र तल से लगभग 1500 फीट की ऊंचाई पर स्थित है और टिहरी में स्थित है। यहीं सिद्धपीठ चंद्रबदनी भी स्थित है, जहाँ पर चैत्र और आश्विन के जो नवरात्र के समय पूजा अर्चना का एक विशेष महत्व माना जाता है, ध्यान रखिएगा। अगला है हमारा कर्णप्रयाग। तो कर्णप्रयाग की यदि बात करूँ तो जो कर्णप्रयाग है उसको अट्ठारह चौरानवे की जो विरही की बाढ़ थी उसने कर्णप्रयाग को बहा दिया था। कर्ण ने यहाँ पर सूर्य की तपस्या की थी, इसलिए इस स्थान का नाम कर्णप्रयाग के नाम से जाना जाता है। और यह अलकनंदा नदी तथा पिंडा नदी का संगम है। किस जिले में स्थित है? चमोली जिले में स्थित है। अब क्वेश्चन आ गया कि अलकनंदा नदी और पिंडा नदी के संगम पर कौन सा स्थल स्थित है, तो आपको याद होना चाहिए कर्णप्रयाग, और किस जिले में है तो चमोली जिले में। अगला है आपका रुद्रप्रयाग। ऋषिकेश से एक सौ उनचालीस किलोमीटर की दूरी पर रुद्रप्रयाग स्थित है। केदारनाथ सॉरी केदारखंड पुराण में कोल पर्वत से लेकर मंदाकिनी अलकनंदा संगम तक के क्षेत्र को रुद्र क्षेत्र कहा जाता है और बद्रीनाथ मार्ग पर होने के कारण ही इस क्षेत्र का शीघ्र से शीघ्र विकास हुआ है तथा अनेक क्षेत्र भी, अनेक गांव भी आपको रुद्रप्रयाग के आसपास देखने को मिल जाएंगे। अगला है हमारा नंदप्रयाग। यदि नंदप्रयाग की चर्चा की जाए तो यह समुद्र तल से तेरह सौ अट्ठावन मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। दशोली परगने की तल्ली दशोला पट्टी में अलकनंदा और मंदाकिनी नदियों के संगम पर स्थित है। किस नदियों के संगम पर है? अलकनंदा और मंदाकिनी नदियों के संगम पर स्थित है। अठारह सौ तीन से चार गढ़वाल में जो विनाशकारी भूकंप आया था, जो बाढ़ आई थी, जिसने नंदप्रयाग के मूल रूप को बंद बदल दिया और अठारह सौ चौरानवे में विरही गंगा से बाढ़ में पहले मंदिर और बाजार संगम पर स्थित थे, ध्यान रखिएगा। और प्राचीन समय में इस स्थान पर सुहागा का व्यापार भी किया जाता था, जो कि आज भी जोशी मठ के पास आपको देखने को मिल जाएगा। अगला है हमारा विष्णु प्रयाग। यदि विष्णु प्रयाग की बात करें तो जोशी मठ से बद्रीनाथ मार्ग पर विष्णु प्रयाग स्थित है और विष्णु प्रयाग तेरह सौ बहत्तर मीटर की ऊंचाई पर अलकनंदा और विष्णु प्रयाग के संगम पर स्थित है। ध्यान रखिएगा, अलकनंदा और विष्णु गंगा के नंग, जो संगम है उस पर विष्णु प्रयाग स्थित है। और हिमालयन गजेटियर, ध्यान रखिएगा, हिमालयन गजेटियर में इसके विषय में लिखा गया है कि विष्णु प्रयाग पांच प्रयागों में से एक तथा यात्रा मार्ग पर एक चट्टी है। इसके आसपास अत्यधिक बीहड़ तथा ऊबड़ खाबड़ दृश्य है और पहाड़ नंगे और चट्टानी है तथा संगम पर धोली की दल जलराशि विष्णु गंगा की तुलना में इतनी ज़्यादा है कि वह काफ़ी दूर तक विष्णु गंगा के जल से अलग चलती रहती है। और महाभारत के अनुसार विष्णु प्रयाग से ऊपर गंध मादन क्षेत्र में अत्यंत सुरम्य स्थल और सरोवर भी स्थित हैं। तो ये थे पर्यटक स्थल और पर्यटन स्थल के साथ साथ धाम हमने इस वीडियो में कंप्लीट कर लिए हैं, जिसके टोटल बने हैं दो वीडियो, वीडियो नंबर 23 और वीडियो नंबर 22। तो बने रहिए स्टडी फॉर civil services के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।